हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में आपका। दोस्तों, मशीनों द्वारा किसी भी चीज़ को बनाना बहुत ही आसान काम होता है, फिर चाहे वो चप्पल बनाना हो या सुई, इन सभी को मशीनों द्वारा ही बनाया जाता है। दोस्तों, आप पहनने के लिए जिन अंडरवियर का इस्तेमाल करते हैं उन्हें इन फैक्टरी में बहुत ही जल्दी व आसानी से बना लिया जाता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से फैक्टरी में इन अंडरवियर को बनाया जाता है और आपके पास पहुँचाया जाता है। तो चलिए आज की वीडियो में स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अंडरवियर बनाने के लिए सबसे पहले फैक्टरी में कच्चा माल यानी रॉ मटेरियल को लाया जाता है। इस रॉ मटेरियल में अलग अलग तरह के रंगों के कपड़ों का इस्तेमाल किया जाता है। फिर उसके बाद उस कपड़े की क्वालिटी को चेक किया जाता है। ये सब हो जाने के बाद लेटेस्ट डिजाइन की अंडरवियर को एक कंप्यूटर की सहायता से डिजाइन किया जाता है। अब दोस्तों, उस कपड़े वाले रोल को machine में भेजा जाता है, जहां उस कपड़े को machine की सहायता से अच्छी तरह से फैलाकर उसकी बारीकी से जांच की जाती है। उसके बाद उस कपड़े को काट लिया जाता है। फिर उसके बाद उस कपड़े को एक machine की सहायता से सीधा किया जाता है। इस प्रोसेस के बाद उस कपड़े पर एक machine की सहायता से अलग अलग तरह के डिजाइनों को प्रिंट किया जाता है। प्रिंटिंग हो जाने के बाद उस कपड़े को अंडरवियर की डिजाइन के अनुसार काट लिया जाता है। फिर उसके बाद बारी आती है उस अंडरवियर वाले कपड़े को सिलने की, जहां कई सारे लोग उस कपड़े को अलग अलग सिलाई machine की सहायता से सिलते हैं।
इस प्रोसेस के पूरी होने के बाद अंडरवियर पे लगने वाली स्ट्रेच को अलग factory में बनाया जाता है। फिर उसके बाद उन स्ट्रेचेस को एक machine की सहायता से अंडरवियर के साथ जोड़ दिया जाता है। फिर उसके बाद उन अंडरवियरों को प्रेस किया जाता है। दोस्तों अब ये सारी प्रोसेस कंप्लीट हो जाने के बाद अब बारी आती है इन अंडरवियरों के पैकिंग की, जहां इन अंडरवियरों को हाथों व मशीनों के सहायता से भी पैक कर दिया जाता है।
फिर उसके बाद इनको कार्टून में भरकर देश की अलग अलग दुकानों में पहुंचा दिया जाता है, जहां से आप इन्हें खरीद कर इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी अंडरवियर बनाने की कंप्लीट प्रोसेस। दोस्तों इस तरह की बहुत सारी फैक्ट्री मेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों जाने से पहले इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। तो दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।